हिंदू धर्म में भगवान गणेश जी को विघ्नहर्ता और शुभ कार्यों के आरंभ में पूजनीय देवता माना जाता है। उनकी जीवन कथा कई संस्करणों में बताई जाती है, लेकिन कुछ मुख्य कहानियां इस प्रकार हैं। जन्म और हाथी का सिर। एक कथा के अनुसार माता पार्वती ने स्नान करने से पहले अपने शरीर से हल्दी का लेप उतारकर एक मूर्ति बनाई और उसमें प्राण फूंककर गणेश जी को जन्म दिया। उन्होंने गणेश जी को घर की रक्षा का आदेश दिया। जब भगवान शिव अपने घर वापस आए और प्रवेश करना चाहा तो गणेश जी ने उन्हें रोका। इससे क्रोधित होकर शिवजी ने उनका सिर धड़ से अलग कर दिया। माता पार्वती के दुखी होने पर शिवजी ने गरुड़ जी को आदेश दिया कि वे उत्तर दिशा में जाकर किसी सोई हुई मां का बच्चा लाएं, जिसका सिर हाथी का हो। इस तरह गरुड़ जी ने एक हथिनी के शावक का सिर लाकर गणेश जी से जोड़ा और उन्हें गजानन भी कहा जाने लगा। दूसरी कथा के अनुसार गणेश जी सीधे ही माता पार्वती और शिवजी के पुत्र के रूप में पैदा हुए, लेकिन शनिदेव की दृष्टि से उन्हें परेशानी झेलनी पड़ी। शिवजी ने उनका सिर हटा दिया और बाद में हाथी का सिर लगाया। विघ्नहर्ता और बुद्धि के देवता। गणेश जी बचपन से ही बुद्धिमान और शक्तिशाली थे। उन्होंने कई देवताओं की सहायता की और शापग्रस्त हुए देवताओं को मुक्ति दिलाई। एक बार महाभारत लिखने के लिए व्यास जी को एक लेखक की आवश्यकता थी। गणेश जी ने शर्त रखी कि व्यास जी बिना रुके बोलेंगे और वह बिना रुके लिखेंगे। व्यास जी की तेज गति को बनाए रखने के लिए गणेश जी ने अपने एक दांत को तोड़कर कलम बनाया। इस तरह महाभारत ग्रंथ का निर्माण हुआ। गणेश जी को विघ्नहर्ता के रूप में पूजा जाता है। उनसे बाधाओं को दूर करने और शुभ कार्यों को सफल बनाने की प्रार्थना की जाती है। उन्हें बुद्धि और ज्ञान के देवता के रूप में भी माना जाता है। विवाह और संतान। पुराणों में गणेश जी के विवाह का भी वर्णन मिलता है। उनकी दो पत्नियां थीं, रिद्धि और सिद्धि। उनके पुत्र शुभ और लाभ माने जाते हैं, जो सफलता और समृद्धि के प्रतीक हैं। कुछ कथाओं में गणेश जी की एक पुत्री संतोषी माता भी बताई जाती हैं। पूजा और महत्व। भगवान गणेश जी को मंगल कार्यों के आरंभ में प्रथम पूजा जाता है। उनके जन्मदिन को गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है, जो पूरे भारत में बड़े उत्साह से मनाया जाता है।
उनके नाम के अनेक मंत्र हैं, जिनमें से गण गणपतये नमः सबसे प्रचलित है। उनकी विभिन्न रूपों में मूर्तियां बनाई जाती हैं, जैसे कि एकदंत, चतुर्भुज, वक्रतुंड आदि। यह सिर्फ संक्षिप्त कथा है। गणेश जी से जुड़ी अन्य कई कथाएं और मान्यताएं भी हैं। आप अपने अनुसार विभिन्न पुस्तकों और धकों से उनका अध्ययन कर सकते हैं। आशा है यह जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी।